हेलो गाइस, मैं Mukul anand from the beast kennel आज आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ एक शानदार ब्रीड जो कि है American Staffordshire terrier और इसे शॉर्ट में amstaff के नाम से भी जाना जाता है। और ये जो ब्रीड है ये यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका से ओरिजिन करती है। Staffordshire terrier को लेकर लोगों के अंदर एक और कंफ्यूजन रहती है क्योंकि इसके सिमिलर एक और Dog ब्रीड है जो कि staffordshire bull terrier के नाम से जानी जाती है और वो ओरिजिन करती है यूनाइटेड किंगडम से, जो कि सिमिलर टू इसी के जैसे होती है लगभग लगभग, बट इससे साइज़ में हल्का छोटी होती है वो ब्रीड। और ये ब्रीड जो है ये काफ़ी फैमिलियर ब्रीड है और इस मतलब इसका इसको देखकर लोगों के अंदर जो एक कन्फ्यूज़न रहता है इसको टेम, इसके temperament को लेकर, वो कन्फ्यूज़न नहीं रहना चाहिए क्योंकि ये ब्रीड जो है ये काफ़ी फैमिली ओरिएंटेड ब्रीड है और इस इस ब्रीड को आप कैसे भी रख सकते हैं बच्चों के साथ। बस थोड़ा बचपन में सोशलाइज़ कर दे तो वो ज़्यादा सही रहेगा क्योंकि ये थोड़ी energetic ब्रीड होती है और highdrive ब्रीड होती है। और बट ये pitbull जैसी शॉर्ट टेम्पर्ड नहीं होती है कि तुरंत में अटैक या फिर कुछ भी वैसा कुछ दिक्कत नहीं है इसके साथ। और काफ़ी लो मेंटेनेंस Dog ब्रीड है, शॉर्ट हेयर में आती है ये। और इस ब्रीड की जो प्राइस रेंज होता है वो आपका फिफ्टीन टू सिक्सटीन थाउजेंड होता है, उससे ज़्यादा प्राइस रेंज के सी आई के साथ लोगे तभी पड़ेगा, ऐसे तो उतना ही रहता है। बाकी आप देख सकते हैं इसको, इसकी क्वालिटी। और गाइस जो अभी बर्निंग इशू चला हुआ है कि Dog ब्रीड जो दो तीन Dog ब्रीड्स को टारगेट किया जा रहा है कि उसको बैन करे ये वो, तो गाइस Dogs की कोई गलती नहीं है, उसमें ओनर की ही गलती रहती है। अगर आप कोई भी Dog ले रहे हैं, अगर उसको आप ट्रेन नहीं कर पा रहे अच्छे से, उस टाइप की जो Dog ब्रीड्स होती हैं जैसे कि रॉटवाइलर, pitbull जिन्हें टारगेट किया जा रहा है, ऐसा कोई नहीं है। हमारे पास भी रॉटवाइलर और pitbull और बहुत सारी ब्रीड है, ये भी pitbull फैमिली की ही ब्रीड है, बट कहाँ कुछ आपको वैसा एग्रेशन तो नहीं दिख रहा होगा। जो है ओनर पे डिपेंड होता है और Dogs ऐसे ही अटैक नहीं करते हैं, उनकी भी कुछ सिचुएशन रहता होगा, उनको आदमी बचपन से सोशलाइज नहीं किया, अचानक से फिर कोई भी अल्टरनेट जानवर या इंसान से मिलवाओगे तो भाई कोई भी एग्रेसिव हो जाएगा। बस वही प्रॉब्लम है, इसीलिए इसको ज़्यादा इशू ना बनाएं। और ऐसे भी वो जो बैन करने का आपको बोला जा रहा था वो हटा दिया गया है, उसमें कोई दिक्कत नहीं। अब आप रख सकते हैं अच्छे से रॉटवाइलर, pitbull जो भी रखना आप रखिए, बट उसको अच्छे से सोशलाइज करके रखिए। अगर आप टाइम नहीं दे सकते तो प्लीज़ ये सब ब्रीड ना लें, आपके लिए और भी बहुत सारी ब्रीड ऑप्शन है, वही रखें। प्लीज़ इस ब्रीड पे ना जाएं क्योंकि Dog की भी लाइफ ख़राब होती है और झूठ मूठ का किसी को जिसको काटेगा उसको भी प्रॉब्लम। इसीलिए सेफ़ रहें और अच्छे से रखें Dogs को, रखें, सोशलाइज करें, पहले पूरी तरीके से जानकारी लें कि कैसे पाला जाता है, क्या किया जाता है। बिना रूल जाने हुए कोई भी गेम नहीं खेला जाता गाइस। बस।